हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। गवर्नमेंट एम्प्लॉय जनवरी से मार्च के महीने में उलझे होते हैं कि कैसे अपने खर्चों को मैनेज करें और कैसे वो बचत या इन्वेस्टमेंट करें जिससे आप टैक्स बचा सकें। बहुत से आपके ऐसे खर्चे होते हैं जिसे आप बचत में दिखा सकते हैं, लेकिन जानकारी के अभाव में हम उसे दिखा नहीं पाते हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वो आपके कौन से निवेश हो सकते हैं और कौन से खर्चे हो सकते हैं जो बचत के रूप में भी इस्तेमाल हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम जानेंगे कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के कौन से सेक्शंस हैं जिसके तहत हम टैक्स में छूट पा सकते हैं अपने बचत और निवेश पर, साथ में अपने खर्चों पर भी। तो वीडियो लंबी ना होने पाए इसलिए मैंने इसे दो भाग में बांटा हुआ है। एक भाग में हम सेक्शन 80 C की बात करेंगे और दूसरे भाग में हम बात करेंगे जो 80 C से अतिरिक्त आते हैं। तो वीडियो के अंत में आई कार्ड पे क्लिक करके दूसरे वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया मिलता है जानने को तो कमेंट बॉक्स में उसे जरूर लिखेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं कुंवर जयंत सिंह आपके अपने चैनल finance key Pathshala में आप सभी का स्वागत करता हूं। यहां पर हम फाइनेंस की नॉलेज लेकर फाइनेंशियल फ्रीडम की ओर अपने कदम आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं फाइनेंस से संबंधित डिफरेंट टॉपिक्स पर वीडियो लाता रहता है जो आपको फाइनेंशियली फ्री होने में मदद कर सकती हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर लीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की पाठशाला।
Tax saving schemes for government employee. तो यहाँ पर हम सेक्शन 80 C की बात करेंगे, जहाँ पर आप मैक्सिमम एक 1.5 लाख या डेढ़ लाख का आप टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। और मैंने यहाँ पर ट्रिपल ई या ई टी टी शब्दों का प्रयोग किया, तो इसे समझ लेंगे। ट्रिपल ई का मतलब है कि आपका जो इन्वेस्टेड अमाउंट है वो टैक्स एग्जेम्प्टेड है, उस पर टैक्स नहीं लगेगा। आपके अमाउंट पर जो इंटरेस्ट मिलेगा उस पर भी टैक्स नहीं लगेगा और जो मैच्योरिटी मिलेगी उस पर भी आप पर टैक्स नहीं लगेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहली स्कीम से, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट या एनएससी के नाम से फेमस है। तो 1.5 लाख का आप अमाउंट एलिजिबल है, 5 ईयर्स के लॉक इन है और ट्रिपल ई बेनिफिट इसमें है। दूसरा पब्लिक प्रोविडेंट फंड, ये भी काफ़ी फेमस है, इसे पीपीएफ के नाम से भी जानते हैं। 1.5 लाख का कैपिंग है, इसमें भी 15 साल का लॉक इन है, ट्रिपल ई बेनिफिट है। तीसरा जनरल प्रोविडेंट फंड या एम्प्लॉई प्रोविडेंट फंड या एम्प्लॉई के सैलरी से डिडक्ट होता है, कैपिंग 1.5 लाख और या इसका लॉक इन है जब आप रिटायरमेंट होते हैं या 60 साल की जो एज होती है, ट्रिपल ई बेनिफिट इसमें भी है।
चौथा नेशनल पेंशन सिस्टम, यह भी एक पेंशन स्कीम है जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय या ऑल सिटीजन्स ऑफ इंडिया ले सकते हैं, कॉर्पोरेट एम्प्लॉय भी ले सकते हैं। तो इसमें आप एक दशमलव पाँच लाख प्लस पचास हज़ार का एडिशनल टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। लॉक इन इसका है आपकी रिटायरमेंट एज या साठ साल। तो यहाँ पर आपका जो रिटायरमेंट कॉर्पस होता है उसका साठ परसेंट टैक्स एग्जेम्प्टेड होता है और चालीस परसेंट जो आप पेंशन खरीदने के लिए यूज करते हैं वो इनकम टैक्स स्लैब के हिसाब से टैक्सेबल हो सकता है। ये आपका 80 सी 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 और 80 C C D one B के अंतर्गत आता है। अब बात करते हैं पांचवें ऑप्शन की, टीयर टू टैक्सेबल अकाउंट। तो यह सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए अवेलेबल है। इसमें आप एक दशमलव पाँच लाख इन्वेस्ट कर सकते हैं। Lock in period mutual fund की ई एल एस एस स्कीम की तरह है, तीन साल का। यहाँ पर जो आप अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं वो टैक्स एग्जेम्प्टेड होता है, लेकिन जो इंटरेस्ट होता है, रिटर्न होता है और मैच्योरिटी होती है उस पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन लग सकते हैं। अब छठे की बात कर लेते हैं, म्यूचुअल फंड टैक्सेबल प्लान, जिसे हम इक्विटी लिंक सेविंग स्कीम कहते हैं। यहाँ पर एक दशमलव पाँच लाख की कैपिंग पर आप बेनिफिट ले सकते हैं। तीन साल का लॉक इन होता है और सेम टीयर टू अकाउंट की तरह, या कहें टीयर टू अकाउंट सेम इसी की तरह वर्क करता है। तो ये ई टी टी है और 80 C में ये भी लाई करता है। अगला है सातवां नंबर टर्म इंश्योरेंस प्लान। ये अभी ज़्यादा मार्केट में फेमस नहीं है। ये आपका प्योर इंश्योरेंस प्लान होता है। इसके जो प्रीमियम होते हैं वो आप ले सकते हैं टैक्स बेनिफिट के तहत एक दशमलव पाँच लाख तक ले सकते हैं, लेकिन इतने प्रीमियम आते नहीं हैं। लॉक इन पीरियड की बात करें तो जो भी आपका प्लान होता है वही इसका लॉक इन पीरियड है। ये ट्रिपल ई की कैटेगरी में आता है। अब बात करते हैं आठवें नंबर की मैच्योरिटी प्लान, जिसमें आपके endowment plan, money black back plan और यूलिप आते हैं। यूलिप अर्थात यूनिक लिंक इंश्योरेंस प्लान। तो यूनिक लिंक इंश्योरेंस प्लान आपके म्यूचुअल फंड की तरह से लिंक होते हैं, इक्विटी शेयर मार्केट से लिंक होते हैं। तो ये ज़्यादा प्लान यही बेचे जाते हैं मार्केट में, फेमस हुए हैं ये। और इसमें आपकी एलिजिबल अमाउंट एक दशमलव पाँच लाख है। जो भी आपका एनुइटी प्लान है उसके अनुसार इसमें आप लॉक इन है। Tax benefit triple E category का है। अब नौवें प्लान की बात करते हैं, सुकन्या समृद्धि योजना। यह सिर्फ बेटियों के लिए लागू है। कोई बेटी है चौदह साल से कम उम्र है तो एक दशमलव पाँच लाख आप उसमें इन्वेस्ट करके टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। इसका लॉक इन इक्कीस साल होता है, अर्थात चौदह साल की एज तक आप इन्वेस्ट करेंगे और इक्कीस साल की एज तक लॉक रहेगा, फिर उसके बाद इस पैसे को आप विड्रॉ कर सकते हैं। ये ट्रिपल ई कैटेगरी में है। अब बात करते हैं दसवें पॉइंट की, तो ये बहुत फेमस स्कीम है। बैंक और चाहे पोस्ट ऑफिस हो, हर जगह ये बहुत प्रमोट किया जाता है, फिक्स्ड डिपॉजिट। तो यहाँ पर 1.5 लाख आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, पाँच साल की लॉक इन होती है। तो ये बात करते हैं टैक्स बेनिफिट की, तो जो आपको इंटरेस्ट मिलता है वो आपके इनकम टैक्स स्लैब के हिसाब से टैक्सेबल होता है। अब बात करते हैं ग्यारहवें पॉइंट की, होम लोन प्रिंसिपल। अगर आपने अपने या अपने स्पाउस के नाम से कोई लोन लिया है घर बनवाने के लिए, आपने कोई बना बनाया घर भी खरीदा है, तो उसका जो प्रिंसिपल अमाउंट होता है वो भी यहाँ पर काउंट होता है, उसका भी आप टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। तो उस ईयर के लिए जितना भी आपने प्रिंसिपल अमाउंट पे किया है उस सारे अमाउंट पर ले सकते हैं। एक दशमलव पाँच लाख लेकिन मैक्सिमम है। यहाँ पर टैक्स बेनिफिट अलग से कोई नहीं है, जो आप अमाउंट दे रहे हैं बस वही टैक्स एग्जेम्प्टेड है। बारह number registration fees and stamp duty. तो अगर आपने कोई ज़मीन अपने या स्पाउस के नाम से ली है तो उस पर जो रजिस्ट्रेशन फ़ी आपने पे की है या स्टाम्प ड्यूटी एक दशमलव पाँच लाख के अंदर तक आप उस पर भी टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। तेरह नंबर चिल्ड्रन ट्यूशन फीस। अगर आपका कोई बच्चा पढ़ाई कर रहा है तो उसकी फ़ीस, जो भी ट्यूशन फीस होती है वो यहाँ पर एलिजिबल होता है। अगर आप किसी बच्चे के लीगल गार्जियन हैं तब भी आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो उस साल के लिए ही लागू होता है जिस साल आपने ये फीस को पेमेंट किया है। अब चौथा है इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड। तो इसमें बीस हज़ार तक का आप बेनिफिट ले सकते हैं। ये एक बॉन्ड होता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है, जहाँ पर आपको फिक्स ब्याज मिलते हैं। ये मार्केट में बहुत कम फेमस है, खासकर गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बीच में मैंने देखा है बहुत ही कम फेमस है। तो ये जिस ईयर के लिए आपने लिया है उसी ईयर के लिए ये एलिजिबल होता है। ये भी ट्रिपल ई कैटेगरी में आता है। इसमें दो तरह के प्लान होते हैं, taxsaving प्लान और टैक्स फ्री प्लान। तो ये रहे 80 C के अंतर्गत। हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि आप अदर कौन से सेक्शंस हैं जिसमें आप टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। Thank you for watching.
दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। आपको वीडियो कैसी लगी, कौन सी ऐसी इन्फॉर्मेशन थी जो आपको लगा कि बिल्कुल नया है आपके लिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, इसे लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। इसके सेकंड पार्ट में मैंने उस सारे सेक्शन की बात की जो 80 C से अतिरिक्त हैं, तो उसे आई बटन पे क्लिक करके देख लीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव, अपने सवाल ज़रूर लिखिएगा दोस्तों, इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलता है और मैं समझ पाता हूँ कि मैं सही ट्रैक पे जा रहा हूँ, आप लोगों की मदद कर पा रहा हूँ। दोस्तों आप किसी भी स्कीम पर डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो उसे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं कोशिश करूंगा जल्द से जल्द उस पर वीडियो लेकर आ सकूं। चलते चलते आपसे फिर एक बार रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और पाठशाला में ऐसी ही फाइनेंस की नॉलेज के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।